नमस्कारम। मैं Dr. Rekha Verma, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। आज मैं बात करती हूँ B.A. प्रथम वर्ष के हिंदी साहित्य में और प्रथम प्रश्न पत्र की। हम बात कर रहे हैं सूर की। एक दोहा बहुत प्रसिद्ध है, सूर सूर तुलसी ससी उड़गंत केशव दास। इसका अर्थ है कि सूर तो सूर्य के समान है और तुलसी चंद्रमा के समान है और केशव तारों के समान है। यह तुलना में ही हम बात करते हैं सूर सूर तुलसी ससी। किस प्रकार से <clears throat> Surdas तुलसीदास से बेहतर हैं या दोनों बराबर हैं या तुलसीदास सूरदास से अच्छे हैं। <clears throat> Hindi साहित्य आकाश में सूर अर्थात सूर्य के समान है और तुलसी चंद्रमा के समान। यह उक्ति वास्तव में सूर और तुलसी में समानता दिखाने के <coughs> प्रयास हैं। सूर और तुलसी में कौन एक दूसरे से बड़ा है, यह प्रश्न अत्यंत विवादास्पद है। सूर और तुलसी हिंदी साहित्य आकाश के दो परमोज्ज्वल नक्षत्र हैं। इनमें से किसका प्रकाश अधिक और किसका कम है, यह बतलाना बड़े ही से बड़े समालो-, समालोचक के लिए भी बड़ा कठिन कार्य है। इन दोनों महात्माओं के उपस्थिति काल से अब तक अनेक विद्वानों ने अनेक महत्व की तुलना की है। उनमें से किसी ने सूर को और किसी ने तुलसी को बड़ा बतलाया है, किंतु उनका कथन सदैव विवादग्रस्त, विवादग्रस्त रहा है और आगे भी रहेगा। देखने में दोनों ही महानुभाव हिंदी कवियों के मुकुटमणि हैं और अपने अपने क्षेत्रों में एक दूसरे से बढ़ चढ़कर हैं। हिंदी का कोई तीसरा कवि किसी प्रकार इनकी समता नहीं कर सकता। अब बात हम करते हैं तुलसीदास की। तुलसीदास का प्रतिपाद्य विषय रामचरित है, जिसे उन्होंने प्रबंधात्मक रूप में प्रस्तुत किया है। इस प्रकार समग्र रामचरित को लेकर एक महाकाव्य की रचना करने वाले तुलसीदास का काव्य क्षेत्र बहुत व्यापक एवं विशद है, जिनमें कुछ प्रबंध रचनाएं हैं और कुछ गीति काव्य या मुक्तक रचनाएं भी उन्होंने लिखी हैं। तुलसी के इष्टदेव का चरित्र भी लोकव्यापी प्रभाव वाला है। <clears throat> दूसरी ओर सूर का काव्य क्षेत्र सीमित है। <clears throat> उन्होंने भागवत का आश्रय लेकर कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया है। यों तो उन्होंने श्री कृष्ण को बकासुर, शकटासुर आदि राक्षसों को मारते हुए दिखाया है, किंतु इसमें कृष्ण का लोकव्यापी प्रभाव प्रकट नहीं होता। केवल प्रलंब और कंस के वध पर देवता फूल बरसाकर कृष्ण के लोकव्यापी प्रभाव की व्यंजना करते हैं। किंतु सूर ने कृष्ण के लोकव्यापी प्रभाव के चित्रण में रुचि प्रदर्शित नहीं की है। इन कथा प्रसंगों को उन्होंने वर्णनात्मक ढंग से चलता कर दिया है। सूर का मन कृष्ण की वात्सल्य और श्रृंगारमयी लीलाओं में ही अधिक रमा है। उन्होंने नंद के घर आनंद बधाई, कृष्ण की बाल क्रीड़ाओं एवं यशोदा के उल्लास का वर्णन वात्सल्य के अंतर्गत इतने विस्तार से किया है कि समीक्षक ने उन्हें इस क्षेत्र में अद्वितीय घोषित किया है। इसी प्रकार कृष्ण की अन्य लीलाएं, मुरली लीला, रासलीला, प्रेम के रंग रहस्य और संयोग वियोग की नाना दशाओं का सूर ने मार्मिक चित्रण किया है। पंडित रामचंद्र शुक्ल ने सूरदास के परिमित काव्य क्षेत्र की समीक्षा करते हुए लिखा है कि उन्होंने जीवन की दो ही वृत्तियां ली, बालवृत्ति और यौवन वृत्ति। सूर के काव्य में प्रेम पक्ष प्रधान है, किंतु यह प्रेम लोकमंगल की भावना से प्रेरित न होकर लोकरंजन की भावना से प्रेरित होने के कारण एकांतिक है। पारिवारिक और सामाजिक जीवन के साथ सूरदास द्वारा वर्णित कृष्ण चरित का जो थोड़ा बहुत संबंध दिखाई पड़ता है, उसका सम्यक स्फुरण नहीं हुआ है। रहा प्रेम पक्ष, वह एकांतिक है। सूर का प्रेम पक्ष लोक से न्यारा है। गोपियों के प्रेम भाव की गंभीरता के आगे उद्धव का ज्ञान गर्व मिटाती हुई दिखाई देती हैं। वह भक्ति के एकांत साधना का आदर्श प्रतिष्ठित करती हुई जान पड़ती हैं, लोक धर्म के किसी अंग का नहीं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इस मत से सब सहमत नहीं हैं। शुक्ल जी ने सूरदास को लोक मंगल की साधना की कसौटी पर परखा है, किंतु उनमें कवि के प्रति अपेक्षित सहानुभूति का अभाव है। युग दृष्टि को ध्यान में रखते हुए जब हम सूर काव्य की प्रेम भाव की व्यंजना पर विचार करते हैं तो स्पष्ट हो जाता है कि सूर का लोकानुरंजन लोक मंगल की उदात्त भावना से ही प्रेरित था। यद्यपि उनका क्षेत्र परिमित था, किंतु इस परिमित क्षेत्र का जितनी गंभीरता एवं विशदता से सूर ने चित्रण किया वह अनुपम है।
कृष्ण की लीलाएँ जनमानस को आश्वासन देती हुई प्रतीत होती हैं और उनमें निहित भक्ति की उत्कट भावना। भक्ति का भगवान के प्रति पूर्ण समर्पण मामेकम शरणम व्रज अनन्य भाव है, पूर्ण प्रणति है। सूर्य ने अपने युग के संतों की निर्गुण साधना के सुगम मार्ग को अत्यंत जटिल बताया है, क्योंकि निर्गुण का अनुभव दूसरे को नहीं बताया जा सकता। यह तो जो पावे सो जाने। इसीलिए जनमानस को आश्वासन देने वाले भगवान की माधुर्यमयी लीलाओं का गान सूर ने अपने पदों में किया है। आचार्य शुक्ल का यह मत है कि तुलसीदास के समान लोकव्यापी प्रभाव वाले कर्म और लोकव्यापनी दशाएँ सूर ने वर्णन के लिए नहीं ली हैं। सूर्य ने कृष्ण की जिस लीला रूप का, भावात्मक रूप का वर्णन किया, वह हृदय को शुद्ध करने वाला है और ऐसे हृदय से कृपाकर्षण करके निष्काम भाव से किए जाने वाले कर्म मार्ग की सूर ने अपने भगवान लीला गान में व्यंजना की है। सूर का क्षेत्र परिमित है, किंतु उस परिमित क्षेत्र में भी उन्होंने अपनी कला का उत्कृष्ट प्रस्तुत किया है। वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र में सूर अनुपम हैं। उन्होंने बालसुलभ भावों और चेष्टाओं का स्वाभाविक एवं मनोवैज्ञानिक चित्रण किया है। श्रृंगार के रस राजस्व को सूर ने अपने काव्य में पूर्ण रूप से प्रमाणित किया है। कृष्ण की रूप माधुरी का सूर ने विविध रूप में मार्मिक चित्रण किया है। संयोग श्रृंगार के वर्णन में सूर ने अपने को महान भावुक भक्त कवि सिद्ध किया है। तो विप्रलंभ के क्षेत्र में भ्रमरगीत प्रसंग में उन्होंने विरह दशाओं की मार्मिक व्यंजना की है। सूर के वात्सल्य और संयोग रति के द्वारा कृष्ण को ब्रजवासियों के तन मन में रमा दिया, अभिन्न कर दिया। तो विप्रलंब रति में कृष्ण के बिछड़ने पर उन्हें ब्रजवासियों की विह्वलता की बड़ी मार्मिक अभिव्यंजना की है। इस विरह की दो अवस्थाएँ विशेष उग्र हैं, एक प्रतीक्षा की, दूसरी निराशा की। कवि ने वियोग की अंतर्दशाओं के द्वारा सहानुभूति की मार्मिक व्यंजना की और हृदय की वेदना के मार्मिक चित्र प्रस्तुत किए हैं। इस प्रकार <clears throat> सूर वात्सल्य और श्रृंगार के परिमित क्षेत्र में रहते हुए भी इतनी उच्चता को प्राप्त हो गए कि उन्हें हिंदी साहित्य आकाश का सूर्य कहा जा गया जाने लगा।
डॉक्टर सत्येंद्र के शब्दों में, यही वह महाकवि है जिसने काव्य में उस स्वर्ण युग की अवतारणा की। इस कवि ने अपनी प्रतिभा के से आध्यात्म, दर्शन, भक्ति और सगुण ब्रह्म को कला का चेहरा अथवा माध्यम बनाकर साकार कर दिया। इससे काव्य का धरातल ऊँचा उठा, पर वे विषय भी धन्य हो उठे। तुलसी ने अपने काव्य में इष्टदेव की मर्यादा पुरुषोत्तम स्वरूप को आधार बनाया तो सूर्य ने उनके लीला पुरुषोत्तम रूप को। अतः यह स्वाभाविक ही है था कि सूर लीला वर्णन में विशेष उत्कर्ष को प्राप्त होते। बालचरित के चित्रण में सूर तुलसी से इसलिए अधिक सफल हुए हैं क्योंकि तुलसी का इस ओर विशेष आकर्षण नहीं था। उन्होंने कृष्ण गीतावली, राम गीतावली, कवितावली और मानस में भी जो बालचरित के वर्णन की हैं, उनमें बालसुलभ भावों और चेष्टाओं की प्रचुरता के स्थान पर बाल रूप का ही अधिक वर्णन है। लाला भगवान दीन के शब्दों में बालचरित के चित्रण में सूर <coughs> सूर को <coughs> तुलसी से कहीं अधिक सफलता प्राप्त हुई है। इसका कारण यही है कि तुलसी के राम मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, उनको श्री राम जी का सारा चरित्र अंकित करना था। इसके विपरीत सूर के कृष्ण लीला अवतार हैं, उनके लिए श्री कृष्ण की लीला विशेषतः बाल लीला ही वर्णन करने का क्षेत्र है। इसलिए सूर ने श्री कृष्ण की बाल लीला, उनका मचलना, उनका खींचना, उनका रोना, उनकी भीरु प्रकृति आदि सबका ऐसा जीता जागता चित्र खींच दिया कि बिना पूर्व अनुभव के इन बातों को जानना ही असंभव है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के शब्दों में सूरदास की विशेषता यह है कि उन्होंने मनोवैज्ञानिकता के साथ रस का पूर्ण सामंजस्य स्थापित कर दिया है। यही विशेषता तुलसीदास की भी है, पर दोनों में अंतर केवल यही है कि तुलसीदास के मनोविज्ञान का क्षेत्र मनुष्य जीवन में बहुत व्यापक है और सूरदास का क्षेत्र केवल श्रृंगारिक जीवन तक ही सीमित है। इतनी बात अवश्य है कि सूरदास के श्रृंगारमय जीवन का मनोवैज्ञानिक चित्रण जितना विश्लेषणात्मक है, उतना तुलसीदास के क्षेत्र किसी भी क्षेत्र का नहीं। सूरदास अपने काव्य विषय के विशेषज्ञ हैं।
यही उन्हें महाकवि के आसन पर अधिष्ठित करने में समर्थ है। इन श्रृंगार चित्रों के साथ रस का जितना सुंदर निरूपण किया गया है, उतना हिंदी साहित्य में बहुत कठिनता से मिलता है। भ्रमर गीत में तो जैसे वियोग श्रृंगार की प्रत्येक भावना गोपियों के आंसुओं में साकार हो गई है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में सूर और तुलसी की काव्य कला की पारस्परिक तुलना करते हुए लिखा है, यद्यपि तुलसी के समान सूर का काव्य क्षेत्र इतना व्यापक नहीं कि उसमें जीवन की भिन्न भिन्न दशाओं का समावेश हो, पर जिस परिमित पुण्य भूमि में उनकी वाणी ने संचरण किया उसका कोई कोना अछूता न छूटा। श्रृंगार और वात्सल्य के क्षेत्र में जहाँ तक इनकी दृष्टि पहुँची वहाँ तक <coughs> वहाँ तक और किसी कवि की नहीं। इन दोनों क्षेत्रों में तो इस महाकवि ने मानो औरों के लिए कुछ छोड़ा ही नहीं। गोस्वामी तुलसीदास ने गीतावली में बाल लीला को इनकी देखा देखी बहुत अधिक विस्तार दिया तो सही, पर उसमें बालसुलभ भावों और चेष्टाओं की वह प्रचुरता नहीं आई, उसमें रूप वर्णन की ही प्रचुरता रही। बालचेष्टा की स्वाभाविक मनोहर चित्रों का इतना बड़ा भंडार और कहीं नहीं है। सूर पुष्टि मार्ग में दीक्षित हुए थे और महाप्रभु की आज्ञा से उन्होंने दास्य भाव की भक्ति को छोड़कर सख्य भाव की भक्ति को अपनाया। महाप्रभु के आदेश से उन्होंने भगवत लीला का गान किया। उनके काव्य में श्री वल्लभाचार्य के शुद्धाद्वैत के सिद्धांतों की सर्वत्र व्यंजना हुई। अद्वैत में ब्रह्म की ही एकमात्र सत्ता मानी जाती है। शुद्धाद्वैत में ब्रह्म में सत और आनंद की पूर्णावस्था मानी है तो जीव में सत और चित्त का आधान तथा आनंद का तिरोधान माना है। इसी आनंद को प्राप्त करके जीव भी शुद्ध होकर ब्रह्म हो जाता है। सूर ने पुष्टि मार्ग के इस शुद्धाद्वैत की दार्शनिक विचारधारा की अंत सलीला को अपने काव्य में सर्वत्र प्रस्तुत किया है। तुलसी की उपासना पद्धति सेवक सेव्य भाव की थी। पंडित रामचंद्र शुक्ल के अनुसार उपासना पद्धति के भेद के कारण भी सूर और तुलसी की रचनाओं में वैषम्य मिला मिलता है।
तुलसी की उपासना सेव्य सेवक भाव से कही जाती है और सूर की सख्य भाव से। शुक्ल जी ने लिखा है, सूर में सांप्रदायिकता की छाप तुलसी की अपेक्षा अधिक है। अष्ट छाप में वे थे ही। उन्होंने अनन्य उपासना के अनुसार कृष्ण या हरि को छोड़ और देवताओं की स्तुति नहीं की है। ग्रंथ के आरंभ में भी प्रथा अनुसार गणेश या सरस्वती को याद नहीं किया है। पर तुलसीदास जी की वंदना कितनी विस्तृत है, यह रामचरितमानस और विनय पत्रिका को पढ़ने वाले जानते हैं। उनमें लोक संग्रह का भाग, भाव पूरा पूरा था। उनकी दृष्टि लोक विस्तृत थी। जन समाज के बीच या कम से कम हिंदू समाज के बीच परस्पर सहानुभूति और सम्मान का भाव तथा सुखद व्यवस्था स्थापित करने की अभिलाषा भी उनमें बहुत कुछ थी। शिव और राम को एक दूसरे का उपासक बनाकर उन्होंने शैवों और वैष्णवों में भेद बुद्धि रोकने का प्रयत्न किया था। सूरदास जी का इन सब बातों की ओर ध्यान <coughs> नहीं था। सूर जैसे महान भक्त पर सांप्रदायिकता का आक्षेप उचित नहीं है, जैसे शुक्ल जी ने लगाया। सूर ने तो जैन धर्म में प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव का भी वर्णन किया है। सूर का राम काव्य भी कम मार्मिक नहीं है। सूर के राम काव्य में अनेक मार्मिक स्थल हैं। सूर ने पुष्टि मार्ग में दीक्षित होते हुए भी अपने काव्य में सांप्रदायिकता की संकुचित वृत्ति नहीं आने दी, क्योंकि वे भक्त शिरोमणि एवं महाकवि थे। उनका हृदय साधना की उच्चावस्था को प्राप्त कर चुका था, जहां सांप्रदायिक भेदभाव का संकोच नहीं रहता। सूरकाव्य में कवि ने अपनी अनुभूति की मार्मिक व्यंजना की है। उनका सिद्धांत निरूपण भी भाव प्रेरित अधिक अधिक है। उन्होंने निर्गुण का खंडन उतना नहीं किया जितना सगुण का प्रतिष्ठापन, क्योंकि वे उदार हृदय थे। शुक्ल जी ने सूरदास की उपासना पद्धति का भलीभांति आकलन नहीं किया। जिस सूर की उच्च भावभूमि पर स्थित थे, उसकी अनुभूति करके ही सूर का सच्चा मूल्यांकन किया जा सकता है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने लिखा है, सूरदास अपनी भक्ति भावना में दार्शनिकता से दूर ही रहे। उनकी भक्ति भावना में विकास निरंतर ही होता गया। उनकी प्रारंभिक पद दास भाव्य के हैं तो तुलसीदास के दृष्टिकोण से मेल खाते हैं। परवर्ती पद सख्य भाव के हैं, जिनमें कृष्ण की लीला बड़े मनोरंजक ढंग से वर्णित की गई है।
तुलसी की भांति सूर ने धर्म का विशेष उपदेश नहीं दिया और न मूर्ति पूजा, तीर्थ व्रत, वेद महिमा, वर्णाश्रम आदि पर ही ज़ोर दिया। वे तो अपने आराध्य श्री कृष्ण के व्यक्तित्व में लीन थे। न उन्हें लोक लोकादर्श की चिंता थी और न धर्म के प्रचार की ही। वे तुलसी की भांति धार्मिक सहिष्णु अवश्य थे, क्योंकि उन्होंने सूरसागर में कृष्ण के अतिरिक्त अन्य अवतारों में राम का वर्णन भी किया है। अष्टछाप के कवियों में तो सूर मूर्धन्य स्थान के अधिकारी हैं ही। इसे आज तक के सभी समालोचकों ने मुक्त कंठ से स्वीकार किया है। अष्टछाप के बाहर तक उनकी क्षमता वाले ढूँढने से मिलेंगे। सूर की टक्कर का हिंदी साहित्य में केवल एक ही कवि है और वह है कवि कुल चूड़ामणि गोस्वामी तुलसीदास। जहाँ तक भक्ति क्षेत्र का संबंध है, वहाँ तक हम किसी को भी एक दूसरे से ऊँचा नहीं कह सकते, कहना भी नहीं चाहिए। पर जैसा सूरदास और हरिलीला के चीरहरण प्रकरण में लिखा जा चुका है कि सूर की आध्यात्मिक सिद्धि तुलसी की अपेक्षा कुछ ऊँची अवश्य प्रतीत होती है। सूर के संबंध में यह दोहा भी प्रसिद्ध है, तत्व तत्व सुरा कही तुलसी कही अनूठी, तत्व तत्व सुरा कही तुलसी कही अनूठी, बची कुची कबीरा कही और कही जो झूठी। इस क्षेत्र में भी तुलसी की अपेक्षा सूर गीति काव्य तक ही सीमित है। तुलसी का शैली क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। तुलसी काव्य में शैली विविधता के दर्शन होते हैं। तुलसीदास ने अपने युग में प्रचलित सभी काव्य शैलियों को राममय बनाकर उन पर उत्कृष्ट रचनाएँ प्रस्तुत की हैं। <coughs> सूरदास ने अपने काव्य सृजन को पदों तक ही सीमित रखा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है, सूरसागर की पद्धति पर वैसी ही मनोहारिणी और सरस रचना तुलसी की गीतावली मौजूद है, पर सूर की रामचरितमानस और कवितावली शैली की कोई कृति नहीं है। इसके अतिरिक्त मनुष्य जीवन की जितनी अधिक दशाएँ, जितनी अधिक वृत्तियाँ तुलसी ने दिखाई हैं, उतनी सूर ने नहीं। शुक्ल जी ने सूर की शैली की समीक्षा में वह सहानुभूति प्रदर्शित नहीं की है जो उच्च कोटि की आलोचक से अपेक्षित थे। सूर ने भावानुसार अपनी शैली में परिवर्तन किया है। सूर में भाव वैविध्य के साथ साथ शैली वैविध्य भी देखने को मिलता है।
उनकी शैली के अनेक रूप ये हैं। गेय पदशैली, दृष्टकूट पदशैली, इतिवृत्तात्मक शैली, संबोधन शैली, व्यंग शैली, उपालंभ शैली। डॉक्टर सत्येंद्र ने सूर और तुलसी की शैली के भेद को <coughs> लक्षित करते हुए कहा है, तुलसीदास काव्य लेखक हैं, सूर पुस्तक लेखक हैं। सूर अपनी काव्य वेग में मुक्त होकर एक ही विषय पर विविध पद लिखने चलते हैं। वे इतने गहरे जाते हैं कि तह में डोलते दिखाई पड़ते हैं, पर विस्तार उतना नहीं। उनका क्षेत्र संकुचित है पर अगाध है। बार बार उसी बात को कहते हैं, पर बड़े मजे से कहते हैं। पर तुलसी को इतना अवकाश नहीं। उन्हें प्रत्येक बात उचित मात्रा में कहनी है, उचित स्थान का भी ध्यान रखना है। स्वतंत्र काव्य वेग की धारा प्रबंध और अनुबंध के दुगोलों में होकर बही है। सूर की पुनरुक्ति श्रृंखला में जो तृप्ति है उसे कथन की विशेषता कहा गया है। तुलसी में कहीं इस कथन की विशेषता नहीं मिलती, यह ठीक ही है। सूरदास ही वर्णन करने बैठे हैं, वे जितना वर्णन कर चाहें कर सकते हैं। तुलसी कथा करने बैठे हैं, उनमें कथन की विशेषता अपेक्षित रूप में ही आ सकती है। अंत में हम कह सकते हैं कि सूर और तुलसी दोनों ही हिंदी साहित्य आकाश के सूर्य और चंद्र कहे जाते हैं, किंतु इनमें कोई भी एक दूसरे से दूसरे से छोटा बड़ा नहीं है। दोनों अपने अपने क्षेत्र में अप्रतिम हैं। शुद्ध साहित्य की दृष्टि में भी छोटे बड़े का प्रश्न उचित नहीं है। तुलनात्मक समीक्षा दृष्टि से जब हम दो समान स्तर के महान कवियों के काव्य का तारतम्य निरूपित करते हैं, तब उसमें से एक को दूसरे से छोटा या बड़ा बताना कठिन हो जाता है, क्योंकि दोनों समान स्वर के कवि हैं, अपने अपने क्षेत्र के सम्राट हैं, अद्वितीय हैं। सूर और तुलसी की रचनाएं भक्ति काल को स्वर्णयुग बनाने में समर्थ हुईं। ये दोनों अमर महाकवि हैं, दोनों अमर महाकवि रहेंगे। ये अपने युग में भी अत्यंत लोकप्रिय एवं अद्वितीय थे, आज भी हैं और भविष्य में भी रहेंगे। धन्यवाद।